सभी दोस्तों का BEST STUDY CLASS में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर आपके लिए एक नई क्लास लाए हैं। इस क्लास में हम आपको BSc agriculture 4th semester का सब्जेक्ट बीज प्रौद्योगिकी के सिद्धांत का पार्ट 4 लाए हैं। इसमें हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कराएंगे। यह प्रश्नोत्तर आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही लाभदायक साबित होंगे। तो समय को नष्ट न करते हुए बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्नोत्तर की ओर। उससे पहले खास बात, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में घंटा बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि चैनल पर आने वाले सभी प्रकार के वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। साथ में Telegram CHANNEL की आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिस पर आप ओके करके हमारा Telegram CHANNEL ज्वाइन कर लें, जिस पर आपको पीडीएफ आदि सभी चीज़ें मिल सकती हैं। प्रश्न पहला, बीज नियंत्रण आदेश कब जारी किया गया? तो बीज नियंत्रण आदेश सन उन्नीस सौ तिरासी में जारी किया गया था। संशोधन अधिनियम को कब स्वीकृति मिली? संशोधन अधिनियम को 2002 में स्वीकृति मिली। प्रश्न तीन, भारत सरकार ने बीज अधिनियम कब पारित किया? तो भारत सरकार ने बीज अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे में पारित किया था। जौ के लिए पृथक्करण की आवश्यकता होती है। जौ के लिए पृथक्करण की आवश्यकता होती है तो जौ के लिए पृथक्करण की तीन मीटर की आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न, सफ़ेद, लाल व पीले रंग में पाई जाने वाली फसल है। तो सफ़ेद, लाल तथा पीले रंग में पाई जाने वाली फसल मक्का है। कौन सी है? मक्का। सरसों की सीड रेट क्या है? तो दोस्तों सरसों की सीड रेट पाँच से आठ केजी प्रति हेक्टेयर होती है। अगला प्रश्न, बीज बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो बीज बैंक की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार के बीच मध्य की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीज उत्पादन हेतु सरसों को कब बोना चाहिए? तो बीज उत्पादन हेतु सरसों को पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के मध्य बोना चाहिए। बीज उत्पादन हेतु सरसों को पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर के मध्य बोना चाहिए। प्रमाणित बीज पर कौन सा टैग लगा होता है? तो प्रमाणित बीज पर ब्लू कलर का टैग लगा होता है। अगला प्रश्न, मोलिया रोग किस फसल से संबंधित है? तो मोलिया रोग जौ से संबंधित है। पायरिल्ला हानिकारक कीट है। पायरिल्ला हानिकारक कीट गन्ने का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धान की पौध को रोप देना चाहिए। तो धान की पौध को पंद्रह जुलाई से पूर्व रोप देना चाहिए। और धान की पौध में लगा समय, तो धान की पौध में पच्चीस दिनों का समय लगता है। कितना? पच्चीस दिनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, धान के लिए पृथक्करण रखना चाहिए। तो धान के लिए तीन मीटर का पृथक्करण की आवश्यकता पड़ती है।
कॉपर सल्फेट अमोनिया टेस्ट का विकास किसने किया? कॉपर सल्फेट अमोनिया का विकास मैक्सॉन तथा हर्षट ने उन्नीस सौ तिरासी में किया था। दोस्तों, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। यह प्रश्न परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है कि कॉपर सल्फेट अमोनिया टेस्ट का विकास कब हुआ? तो कॉपर सल्फेट अमोनिया का विकास उन्नीस सौ तिरासी में हुआ और यह किसने किया? तो यह मैक्सॉन और हर्षट ने मिलकर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास में कितने किलोग्राम पोटास प्रति हेक्टेयर देनी चाहिए? तो कपास में 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पोटास देनी चाहिए। अंगमारी किस रोग से संबंधित है? तो अंगमारी चना से संबंधित है। अशुद्धता प्रतिशत को कहा जाता है। अशुद्धता प्रतिशत को डाकेज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डॉकेज कहा जाता है। शुद्धता प्रतिशत को डॉकेज कहा जाता है। बुवाई करने के लिए किस प्रकार के बीज का प्रयोग करना चाहिए? तो बुवाई करने के लिए टेस्टेड सीड या प्रमाणित बीज का प्रयोग करना चाहिए। किस प्रकार के बीज का? प्रमाणित बीज या टेस्टेड बीज का प्रयोग करना चाहिए। भारतीय बीज अधिनियम कब लागू हुआ? भारतीय बीज अधिनियम 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को लागू हुआ था। भारतीय बीज अधिनियम 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को लागू हुआ था। पर परागित फसलों में पृथक्करण रखा जाता है। पर परागित फसलों में 200 मीटर का पृथक्करण रखा जाता है। कितना रखा जाता है? 200 मीटर का। बीज सूचांक क्या है? तो 100 बीजों का वजन बीज सूचांक कहलाता है। बीज सूचकांक क्या कहलाता है? 100 बीजों का वजन बीज सूचकांक कहलाता है। पंजीकृत बीज पर कौन सा टैग लगा होता है? दोस्तों, यह भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पंजीकृत बीज पर कौन सा टैग लगा होता है। तो पंजीकृत बीज पर पर्पल कलर का टैग लगा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीटा कैरोटीन हमारे शरीर में पहुंचकर बनाता है। तो बीटा कैरोटीन हमारे शरीर में पहुंचकर विटामिन ए बनाता है। क्या बनाता है? Vitamin A. Beta carotene हमारे शरीर में पहुंचकर विटामिन ए बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं के बीज को कितनी गहराई पर बोना चाहिए? तो गेहूं के बीज को चार सेमी की गहराई पर बोना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोडियम हाइड्रोक्साइड परीक्षण का विकास किसने किया? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड परीक्षण का विकास किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में पेने द्वारा। किस वैज्ञानिक ने किया था? पैने ने किया था। कब? उन्नीस सौ अट्ठासी में। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि चैनल पर आने वाले सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त।